Hello students, class twelfth accountancy unit four accounting for share capital and debenture हमने स्टार्ट किया था, जिसमें हमने शेयर के बारे में सारी पढ़ाई कर ली है। हम डिबेंचर के बारे में जान रहे थे, जिसमें हम लोगों ने डिबेंचर की मीनिंग को, डिबेंचर के फीचर्स को समझ लिया है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि क्यों जो है कंपनी जो है वो बैंक से लोन ना लेकर के पब्लिक से लोन लेती है, क्यों कंपनी जो है वो डिबेंचर इशू करती है पब्लिक के बीच में, यानी पब्लिक से क्यों लोन लेती है, ये मैंने आपको बताया था। और जो पब्लिक है वो डिबेंचर क्यों खरीदता है कंपनी का, क्यों लोन देती है कंपनी को, इन सारे बात को, बातों को हमने डिटेल में लास्ट वीडियो में आपको कवर किया है। आज जो है हम आपको एक तो सबसे पहला थ्योरी पार्ट में आपका है कि शेयर और डिबेंचर के बीच में क्या डिफरेंस है, वो डिफरेंस को हम आपको बुक से जो आपका है उसमें बता देंगे कि दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है डी के गोयल के बुक से। और साथ ही साथ हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से डिबेंचर इशू करती है कंपनी, क्या जर्नल एंट्री बनता है, क्या इंस्टॉलमेंट होता है, ये तमाम बातें हम आपको बताएंगे। तो जैसे शेयर आपका इशू किया जाता था, application allotment first call and final call, उसी तरीके से आपका इसमें भी होगा application allotment first and final यानी सेकंड एंड फाइनल कॉल। ये इंस्टॉलमेंट आपका एज इट इज़ जैसे शेयर में था वैसे ही रहेगा। अंतर बस इतना है, डिफरेंस बस इतना है कि वहाँ पर जो आता था पैसा शेयर से वो शेयर कैपिटल में ट्रांसफ़र होता था, यहाँ पे जो आएगा मनी वो डिबेंचर यानी लोन अकाउंट में ट्रांसफ़र होगा। बस इतनी सी बात है, बाकी सारा चीज़ आपका सिमिलर है। डिफरेंस और क्या है कि शेयर जो है आप फॉरफिट कर सकते हो, उसको रीइश्यू कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर डिबेंचर को आप फॉरफिट ही नहीं कर सकते, डिबेंचर को जब्त आप नहीं कर सकते। तो ये तमाम बातें मैंने आपको बता दी है। आज हम स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले आपको हम शेयर और डिबेंचर के बीच में जो डिफरेंस है वो हम डी के गोयल के बुक से आपको हम बता देते हैं। यहाँ पर पेज, पेज नंबर 8.3 आप देख लेना, डी के गोयल के बुक से। ये है आपका part one volume two accounting for companies class twelfth आपका है। इसमें 8.3 आप निकाल लोगे, हर बार आपका जो है ये फ्रंट वाला कवर जो है वो चेंज कर दिया जाता है, तो ये आप देख लेना। बाकी सब कुछ जो कुछ आपका जो है वो सेम रहता है, कवर खाली फ्रंट वाला, बाकी जो रूल्स है रेगुलेशन है कंपनीज एक्ट के अंदर जो जितनी तमाम बातें आपको बताई गई है वो तो आपका बदलता नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले हम आपको इन दोनों के बीच में शेयर और डिबेंचर के बीच में क्या डिफरेंस है वो हम आपको यहाँ से समझा देते हैं। लिखने की ज़रूरत नहीं है बोर्ड पे क्योंकि बुक आपके पास है ही, और बुक से आप सामने सामने दोनों को देख लेना। सबसे पहले कहता है यहाँ पर सीरियल नंबर है, डिस्टिंक्शन Between a share and a debenture. तो दोनों के बीच में, शेयर और डिबेंचर के बीच में क्या डिफरेंस है वो हम यहाँ पर देखते हैं। सबसे है आपका पहला कहता है बेसिस ऑफ डिस्टिंक्शन, यानी क्या आधार है डिस्टिंक्शन का, दोनों के बीच में जो डिफरेंस है उसका क्या आधार है वो हम सबसे पहले है यहाँ पर पहला नंबर है कैपिटल वर्सेस लोन। तो a share is a part of capital of company, therefore the share holders are the owner of the company. तो यहाँ पर जो शेयर इशू किया जाता है कंपनी के द्वारा, मैंने आपको बताया था कंपनी दो तरीके से फंड को रेज कर सकती है। कंपनी दो तरीके से, एक है आपका शेयर इशू करके, और शेयर जो खरीदता है जो पब्लिक उसे बोलते हैं शेयर होल्डर्स, और ये कंपनी के कौन है, ऑनर ऑफ द कंपनी होते हैं। ठीक है, ये लास्ट वीडियो में समझा दिया। इनको क्या मिलता है, तो इनको मिलता है डिविडेंड, डिविडेंड मिलता है। दूसरी तरफ कंपनी लोन लेती है, लोन का मतलब डिबेंचर इशू करती है, और जो डिबेंचर खरीदता है उसको क्या बोलते हैं, डिबेंचर होल्डर्स। ये कंपनी के कौन होते हैं, क्रेडिटर्स होते हैं, और इनको जो मिलता है वो मिलता है आपको इंटरेस्ट। ठीक है, तो दो तरीके से कंपनी फंड रेज करती है, एक शेयर होल्डर जो कंपनी में पैसा लगाते हैं और एक डिबेंचर होल्डर जो है कंपनी में पैसा लगाते हैं। अलग-अलग फॉर्म है, इसमें कंपनी का ऑनरशिप होता है और ये कंपनी के जो है क्रेडिटर हो जाते हैं। क्लियर है, तो ये बातें मैंने आपको बता दी है। तो a share is a part of capital, तो ये जो शेयर होता है ना, ये कैपिटल का पार्ट होता है, क्योंकि शेयर होल्डर कौन है, कंपनी के ऑनर, और ऑनर जो बिजनेस में यानी कंपनी में जो पैसा लगाता है, ऑनर जो पैसा लगाते हैं उसे क्या कहते हैं, कैपिटल कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो शेयर होल्डर ने कंपनी में लगाया है पैसा, जो शेयर खरीदे हैं, शेयर का पैसा, वो किसका पैसा है, ऑनर का पैसा है, और ऑनर का पैसा क्या कहलाता है, कैपिटल कहलाता है। इसलिए कहता है यहाँ पर a share is a part of capital of the company, therefore the share holder are the owner of the company. तो ये क्या है, ऑनर ऑफ the company है, ये कंपनी के मालिक होते हैं। ठीक है, ये शेयर। दूसरा तरफ आइए डिबेंचर। डिबेंचर क्या होता है, और debenture is a part of loan. तो डिबेंचर क्या है, लोन है, क्या है, पार्ट ऑफ लोन है। And as such the debenture holders, the debenture holders are the creditors of the company. तो are the creditors of the company. Clear है। अगर आगे पूछेगा कि दोनों को क्या मिलता है, तो शेयर होल्डर को डिविडेंड मिलता है और डिबेंचर होल्डर जो कि क्रेडिटर हैं उनको इंटरेस्ट मिलता है। तो पहला डिफरेंस समझ में आया आपको। दूसरा आपका कहता है बेसिस ऑफ डिस्टिंक्शन में डिविडेंड वर्सेस इंटरेस्ट। देखिए, a share holder gets dividend from the company.
शेयर होल्डर को क्या मिलता है? ऑनर होते हैं, इनको डिविडेंड मिलता है। डिविडेंड का मतलब होता है, लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था, कंपनी जो पैसा लेती है इससे कंपनी क्यों ले रही है पैसा? जाहिर सी बात है कंपनी को प्रॉफिट कमाना है, कोई भी प्रोजेक्ट शुरू कर रही है, कुछ भी कंपनी कर रही है, पैसा ले रही है तो प्रॉफिट कमाने के लिए ही ले रही होगी, और इसका कंपनी का कोई मकसद नहीं है, क्योंकि कंपनी एक प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है आपका। तो यहाँ पर कंपनी जो शेयर से पैसा ले चाहे डिबेंचर से पैसा ले, लोन ले, कंपनी यहाँ पर कमाना चाहती है प्रॉफिट, और प्रॉफिट को हिंदी में कहते हैं लाभ, और डिविडेंड को हिंदी में कहते हैं लाभांश। यानी इस लाभ का अंश जिन जिन शेयर होल्डर को मिलेगा, यानी जिस ऑनर को मिलेगा, उसको हम क्या बोलते हैं, इंग्लिश में डिविडेंड कहते हैं। यानी लाभ का अंश को क्या कहते हैं, डिविडेंड कहते हैं। तो यहाँ पर शेयर होल्डर ऑनर को क्या मिलेगा, लाभ का अंश मिलेगा, मतलब डिविडेंड मिलेगा। तो यहाँ पर सबसे पहला आपका कहता है कि a share holder gets dividend from the company. तो कंपनी से शेयर होल्डर को क्या मिलता है, डिविडेंड मिलता है। दूसरी तरफ साफ साफ दिख भी रहा है आपको कि a debenture holder gets interest, interest from the company. तो डिबेंचर होल्डर कंपनी के कौन है, क्रेडिटर्स हैं, और क्रेडिटर्स को क्या मिलता है, तो यहाँ पर क्रेडिटर्स को इंटरेस्ट मिलता है, क्योंकि उन्होंने लोन दिया है। तो कंपनी जो है ये डिबेंचर होल्डर को क्या देती है, इंटरेस्ट देती है, कंपनी देती है इंटरेस्ट। और यहाँ पे कंपनी शेयर होल्डर को क्या देती है, डिविडेंड देती है। कंपनी देती है डिविडेंड, कंपनी देती है इंटरेस्ट, कंपनी देती है डिविडेंड शेयर होल्डर को, कंपनी देती है इंटरेस्ट आपका डिबेंचर होल्डर्स को। चलिए, ये तो आपका दूसरा डिफरेंस हुआ। थर्ड डिफरेंस है आपका फ्लैक्चुएटिंग और फिक्स्ड रेट ऑफ डिविडेंड और इंटरेस्ट। ठीक है, तो यहाँ पर कहता है कि dividend is paid only when there are profit. तो डिविडेंड कब पेड किया जाता है, बेसिकली हम इक्विटी शेयर होल्डर वाले की बात कर रहे हैं, तो टोटली मार्केट पे डिपेंड होता है। अगर कंपनी प्रॉफिट कमाती है तो प्रॉफिट मिलेगा, नहीं प्रॉफिट कमाती है कंपनी तो उनको डिविडेंड नहीं मिलेगा, लॉस भी हो जाता है, तो उससे इक्विटी शेयर होल्डर वाले को लॉस भी बेयर करना पड़ता है। तो कहता है dividend is paid only when there are profits, the rate of dividend may be fluctuate from year to year. Year to year अगर प्रॉफिट भी ज़्यादा कम होगा तो डिविडेंड का भी फ्लैक्चुएशन होगा, वो भी बढ़ता घटता, फ्लैक्चुएशन का मतलब क्या है, या तो बढ़ता है या तो घटता है, तो वो घटता बढ़ता रह सकता है, वो डिपेंड करता है कि कितना प्रॉफिट ईयर टू ईयर होता है, डिपेंडिंग अपॉन द प्रॉफिट्स लिख भी दिया है, and decision of the director, और डायरेक्टर भी इसमें डिसाइड करते हैं कि क्या डिविडेंड, कितना डिविडेंड देना है। ठीक है, तो ये डिविडेंड मिलता है किसको, आपके शेयर होल्डर्स को। डिपेंड करता है मार्केट पे, प्रॉफिट हुआ मिलेगा, नहीं प्रॉफिट हुआ नहीं मिलेगा, ज़्यादा प्रॉफिट हुआ ज़्यादा मिलेगा, कम प्रॉफिट हुआ कम मिलेगा, नहीं प्रॉफिट हुआ नहीं मिलेगा, in case of equity share holder. इसके बाद दूसरी तरफ आपका कहता है कि the rate of interest is fixed and it must be paid irrespective of the company making a profit और incurring a loss. तो कंपनी को प्रॉफिट हो या लॉस हो, कंपनी को प्रॉफिट हो या लॉस हो, कंपनी को इंटरेस्ट डिबेंचर होल्डर को देना ही देना है।
अगर मान लो कंपनी को प्रॉफिट होती है तो तो अच्छी बात है, डिबेंचर होल्डर को यहाँ पे इंटरेस्ट मिलेगा। लेकिन अगर कंपनी को कोई प्रॉफिट नहीं होता है, बजाय उल्टे कंपनी को यहाँ पर लॉस होता है, तो भी इंटरेस्ट डिबेंचर होल्डर को देना पड़ेगा। लेकिन in case of share, in case of equity share, यहाँ पर कंपनी को लॉस होगा तो ऑनर को कोई डिविडेंड नहीं दिया जाएगा। क्लियर है बात? ठीक है। आगे बोलता है वॉलंटरी और कंपलसरी रिडम्पशन। शेयर में कहता है, शेयर में क्या कहता है, it is, uh, it is at the option of the company to return the amount of shares buy back by buying back its own shares. दूसरी तरफ डिबेंचर में कहता है the amount of debentures must be return according to the terms of the issue. तो सबसे पहले हम शेयर में समझते हैं। पॉइंट नंबर फोर, रिडम्पशन का मतलब क्या है। देखिए, आपने एक बार कंपनी में पैसा लगा दिया शेयर के थ्रू, तो वो कंपनी के कैपिटल का हिस्सा हो जाता है, ठीक है। तो ये कंपनी के कैपिटल का हिस्सा हो जाता है और कंपनी लाइफ टाइम तक जो है वो रख सकती है। लेकिन कंपनी पैसा क्यों ले रही है? कंपनी को पैसे का रिक्वायरमेंट है, पैसे की ज़रूरत है, इसलिए कंपनी शेयर इशू कर रही है। कौन सा शेयर? फिलहाल हम इक्विटी शेयर की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो है कंपनी क्या कर रही है, शेयर इशू कर रही है, पैसे का रिक्वायरमेंट है। एक बार कंपनी को पैसे का रिक्वायरमेंट पूरा हो गया, कंपनी अपने आप में काफ़ी मजबूत हो गई, तो कंपनी जो है शेयर होल्डर को एक ऑप्शन देती है buy back of equity share का। इसमें कंपनी क्या करती है कि शेयर होल्डर से उस समय का भाव, उस समय का भाव मतलब, अ, जिस, जिस समय शेयर होल्डर ने खरीदा था, मान लो उस समय शेयर का दाम, एक शेयर का दाम सौ रुपये था। मान लीजिए कि पाँच साल बाद कंपनी काफ़ी मजबूत हो गई और या कुछ सालों के बाद कंपनी काफ़ी मजबूत हो गई और उसके बाद चाहती है कंपनी कि हम किसी को ऑनर बना के क्यों रखें, जो शेयर हम दिए हैं उसको हम उस समय के रेट से, मतलब सौ रुपये में अगर कंपनी इशू की थी और अगर, अ, कुछ सालों के बाद क-, शेयर का दाम एक सौ दस रुपये होगा तो कंपनी एक सौ दस रुपये में ये शेयर अपने खरीद लेगी, खुद खरीद लेगी ये, ताकि किसी को ऑनरशिप का झम-, झमेला ना रहे। लेकिन कंपनी इसके लिए प्रेस नहीं करती है, जोर नहीं देती है, एक ऑप्शन देती है कि अगर आप अपने इक्विटी शेयर को हमको बेचना चाहें तो अभी के रेट से चाहे तो आप बेच सकते हैं। तो इसी को रिडम्पशन का यहाँ पे मतलब हो गया कि इक्विटी शेयर कंपनी इशू करती है और अगर चाहे कंपनी तो बाद में क्या कर सकती है, उस शेयर को वापस खरीद सकती है उस समय के भाव से। लेकिन डिबेंचर में क्या है कि डिबेंचर में टर्म्स एंड कंडीशन डिसाइड होता है। कहने का मतलब है कि एक बार कंपनी ने लोन ले लिया तो कंपनी को ये आपका डिबेंचर में, debenture is a kind of certificate, उसमें आपको बताना होता है, कंपनी को बताना होता है कि हम किस टर्म्स एंड कंडीशन के तहत जो है हम लोन लिए हैं, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको देंगे और कितने सालों के बाद इस लोन का रीपेमेंट हम करेंगे। यानी पाँच साल दस साल के लिए लोन लिया होगा तो दस साल के बाद आपका वो लोन वापस कर दिया जाएगा, उसको रिडीम कर दिया जाएगा। क्लियर है यहाँ पे बात है। तो शेयर के केस में buy back of equity share एक ऑप्शन दे सकती है, डिबेंचर के केस में जो है वो कंपनी ये कह सकती है, ये कहती है, सर्टिफिकेट में लिखा होता है कि हम आपको इतने समय के बाद लोन वापस कर देंगे, इतना रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको हम देंगे, ये सब कुछ तय होता है। तो जितना भी टर्म्स एंड कंडीशन है वो सारा लिखा होता है। इसके बाद है priority of repayment of principal in case of winding up. तो अगर मान लीजिए कंपनी बंद होती है तो शेयर के केस में क्या होगा? In case of winding up the payment of share capital is made after the repayment of debenture. तो यहाँ पर जो शेयर होल्डर को इन केस ऑफ कंपनी अगर बंद हो रही हो तो सबसे पहले डिबेंचर का पैसा डिबेंचर होल्डर को वापस किया जाएगा। <clears throat> जो डिबेंचर का पैसा है, जो लोन का पैसा है, <clears throat> वो सबसे पहले डिबेंचर होल्डर को वापस कर दिया जाएगा। क्लियर है बात? इसके बाद क्या करेगी कंपनी? इसके बाद कंपनी आएगी शेयर वाले का जो कैपिटल है वो वापस करेगी। तो शेयर में क्या लगता है, in case of winding up, sorry ये तो आपका शेयर में था, डिबेंचर में क्या कहता है, in case of winding up the payment of debenture is made before the payment of share capital. तो सबसे पहले वही बात, एक बार कान इधर से पकड़ा, एक बार कान इधर से पकड़ा, कहने का वही मतलब है कि पहले डिबेंचर होल्डर को लोन पे कर दिया जाएगा, उसके बाद शेयर वाले को पे किया जाएगा, सीधी सी बात है। इसके बाद कहता है अनसिक्योर्ड एंड सिक्योर्ड, अनसिक्योर्ड और सिक्योर्ड, पॉइंट नंबर सिक्स। सिक्योर्ड का मतलब होता है कि जैसे अगर आप शेयर की बात करें तो शेयर के अगेंस्ट कोई सिक्योरिटी नहीं होता है। मान लो कंपनी को आपने शेयर परचेज करके एक हज़ार रुपया दिया, इक्विटी शेयर आपने परचेज किया, एक हज़ार रुपये कंपनी को दिया, आप कंपनी डूब गई तो आपका कितना पैसा डूबेगा? आपका मात्र एक हज़ार रुपया डूब जाएगा। मात्र क्या, जितना कंपनी में पैसा दिए लगाया था वो पैसा आपका डूब जाएगा, क्योंकि शेयर जो है वो अनसिक्योर्ड होता है, इसलिए शेयर जो है उसमें ज़्यादा रिस्क होता है, टोटली मार्केट पे डिपेंड करता है। तो वही यहाँ पे कहता है a share is always unsecured, ये इसके अगेंस्ट कोई सिक्योरिटी नहीं होता है, hence they bear more risk. Against कोई सिक्योरिटी नहीं होता है। अनसिक्योर्ड का मतलब क्या हो गया कि एक हज़ार रुपये कंपनी को मान लो आपने शेयर के थ्रू दिया, तो इसके अगेंस्ट कोई सिक्योरिटी नहीं है। ऐसा नहीं है कि कंपनी डूब गई तो अपने एसेट को बेच करके, अपने फिक्स एसेट को बेच करके आपको एक हज़ार रुपये चुकाएगी, कंपनी नहीं चुकाएगी, आपका पैसा डूब गया। लेकिन डिबेंचर के केस में क्या होता है कि डिबेंचर सिक्योर्ड होता है। सिक्योर्ड का मतलब हो गया कि अगर कंपनी डूब गई, आपने मान लो कि कंपनी को यहाँ पर डिबेंचर के थ्रू एक हज़ार रुपया, अमाउंट बहुत छोटा है, बहुत बड़ा बड़ा अमाउंट लोन के थ्रू कंपनी लेती है, तो मान लो कि एक हज़ार रुपये यहाँ पर कंपनी ने डिबेंचर के थ्रू लिया, अब कंपनी डूब गई तो शेयर के केस में तो पैसा वापस नहीं करेगी कंपनी, आपका पैसा डूब गया, शेयर होल्डर का पैसा डूब गया। लेकिन डिबेंचर होल्डर ने जो एक हज़ार रुपये यहाँ पर लोन के तौर पे, डिबेंचर के तौर पे जो कंपनी को यहाँ पर दिया है, तो इसमें क्या होगा आपका, इसमें होगा आपका ये कि एक हज़ार रुपया जो आपने कंपनी को दिया है, कंपनी इसको आपको वापस करेगी। कैसे वापस करेगी? कंपनी तो डूब गई है, कोई बात नहीं, कंपनी के पास एसेट तो है, प्रॉपर्टी तो है, है ना, फिक्स एसेट तो है, कंपनी उसको बेचेगी और उसको बेच करके डिबेंचर होल्डर के पैसे को वापस करेगी। क्लियर है? इंटरेस्ट भी देगी, चाहे जो हो जाए, कंपनी प्रॉफिट में हो लॉस में हो, उसे कोई मतलब नहीं है, इनको इंटरेस्ट भी मिलेगा, इनका जो अमाउंट है लोन का वो भी वापस होगा। तो डिबेंचर क्या है? सिक्योर्ड होता है, क्योंकि एक हज़ार रुपये डूबेगा नहीं, लेकिन यहाँ पर एक हज़ार रुपये डूब सकता है। ये डिफरेंस कहता है दोनों के बीच में। इसके बाद point number seven, restriction on issue at discount. तो यहाँ पर शेयर जो है आप उसको डिस्काउंट पे, मैंने आपको बता दिया है कि शेयर जो है उसको आप डिस्काउंट पे इशू नहीं कर सकते हैं, पार और प्रीमियम पे इशू कर सकते हैं। तो कौन सेक्शन कहता है? Under section 53 of companies act 2013 ये कहता है कि shares can not be issued at discount except sweat equity shares. तो यहाँ पर जो है आप शेयर को, इक्विटी शेयर को या प्रेफरेंस शेयर को जो है डिस्काउंट पे इशू नहीं कर सकते हैं। यानी अगर दस रुपये का शेयर है तो दस रुपये में आप इशू कर सकते हैं, बारह रुपये में इशू कर सकते हैं, लेकिन दस रुपये के शेयर को आठ रुपये या नौ रुपये पे आप डिस्काउंट पे इशू नहीं कर सकते हैं। एक ही ऐसा शेयर है जिसको आप डिस्काउंट पे इशू कर सकते हैं, वो है आपका sweat equity share. Sweat equity share वो शेयर होता है जो कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ को ही मार्केट में जो भाव है उससे कम में, यानी फेस वैल्यू से कम में इशू करती है अपने खुद के एम्प्लॉय को, है ना। तो वो एक शेयर है जिसको कंपनी डिस्काउंट पे इशू कर सकती है। बाकी इक्विटी शेयर और प्रेफरेंस शेयर जो मार्केट में पब्लिक के बीच में कंपनी इशू करती है उसको क्या करता है कि उसको आप डिस्काउंट पे इशू नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पर क्लियर है बात आपका, ये हो गया आपका पॉइंट नंबर सेवन। दूसरी तरफ क्या कहता है कि there are no restriction on the issue of debentures at discount. तो आप जो डिबेंचर है उसको डिस्काउंट पर इशू कर सकते हो, डिस्काउंट पर ही नहीं कर सकते हो आप शेयर को, डिबेंचर को पार पे, प्रीमियम पे और डिस्काउंट पे, तीनों पे इशू कर सकते हो। क्लियर है बात? इसके बाद आपका लास्ट पॉइंट है voting right. Equity share holder वाला चूँकि कंपनी का बिजनेस का ट्रू ऑनर होता है, इसलिए उसको वोटिंग राइट होता है, वो कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को चुन सकते हैं। आ, उनको एनुअल जनरल मीटिंग में भी बुलाया जाता है, वो आते हैं एनुअल जनरल मीटिंग में। लेकिन अगर हम बात करें डिबेंचर होल्डर की, तो डिबेंचर होल्डर को कोई भी वोटिंग राइट नहीं होता है और उनको एनुअल जनरल मीटिंग में भी कंपनी नहीं बुलाती है। डिबेंचर होल्डर को जो है सिर्फ मतलब होता है इंटरेस्ट से, ये इंटरेस्ट लो और चुपचाप घर में बैठो। आप बिल्कुल तरफ से सिक्योर्ड हैं, आप हर तरफ से सिक्योर्ड हैं, आप डूबोगे भी नहीं। आपका पैसा अगर डूबता भी है तो कंपनी एसेट बेच के चुकाएगी और आपको जो इंटरेस्ट है वो भी आपको मिलता रहेगा।
तो बाकी आपको कंपनी में आने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमने आपसे लोन लिया है और जिस टर्म्स एंड कंडीशन पे आपने लोन दिया है उसी टर्म्स एंड कंडीशन पर हमने लोन लिया है, इसीलिए आप चुपचाप घर में बैठो, आपको कोई वोटिंग राइट वगैरह का ज़रूरत नहीं है, आप बिल्कुल सिक्योर्ड हो, आपको इंटरेस्ट मिल रहा है, आप आराम से रहो, आपको कोई तकलीफ़ नहीं होगी। इनको क्यों बुलाया जाता है? इक्विटी शेयर होल्डर वाले जो हैं, यानी शेयर वाले, इनको क्यों बुलाया जाता है? इनको बुलाया जाता है कि भैया आप आइए, आप ज़्यादा रिस्क में हैं, आप बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को चुनिए, आप कंपनी के ऑनर हैं, आप बताइए कि कंपनी में कौन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर रहेंगे और कौन कंपनी चलाएंगे। आप ऐसे हाथ में कंपनी को मत सौंप दीजिए जो कंपनी का सत्यानाश कर दे या कंपनी में कोई गबन कर दे। आप अपने तरीके से वोट दे करके वोटिंग राइट चुनिए और वो कंपनी को चलाएंगे, ताकि आपको कंपनी पे भरोसा बना रहेगा कि हाँ, जो हमने जिनको चुना, हम जिनको पसंद करते हैं, वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के मेंबर हैं और वही कंपनी यहाँ पर चलाएंगे। क्लियर है बात? तो ये बेसिक डिफरेंस था आपके शेयर और डिबेंचर के बीच में। बाकी अगर हम बात करें यहाँ पर किस तरीके से शेयर इशू करते हैं, तो सारा क्राइटेरिया आपका सेम है। एप्लीकेशन, सारा क्राइटेरिया जो है आपका सेम है। इसमें भी आपका इंस्टॉलमेंट होगा। एप्लीकेशन, चाहे तो कंपनी सारा पैसा एप्लीकेशन में ले ले, कोई बात नहीं, या इंस्टॉलमेंट में ले सकती है। Application, allotment, first call and second and final call. तो इन्हीं चार इंस्टॉलमेंट में जो है वो कंपनी यहाँ पर डिबेंचर के पैसे को दे सकती है। क्राइटेरिया बिल्कुल सेम है आपका। जिस तरीके से शेयर का 90% का सब्सक्रिप्शन ज़रूरी था, यहाँ पर डिबेंचर का भी 90% का सब्सक्रिप्शन ज़रूरी होगा। जिस तरीके से कंपनी के शेयर, शेयर वाले भाग में, मतलब शेयर जो कंपनी यूज़ करती थी उसमें भी कॉल्स इन एरियर होता था, मतलब कोई अगर इंस्टॉलमेंट का पैसा नहीं दिया है कोई शेयर होल्डर, तो वहाँ पे कॉल्स इन एरियर होता था। यहाँ पर भी अगर कोई अमाउंट यानी किसी इंस्टॉलमेंट का पैसा डिबेंचर में भी नहीं दिया जाएगा, कोई डिबेंचर होल्डर नहीं देता है, तो कॉल्स इन एरियर होगा। शेयर में आ, क्या होता था कि अगर कॉल्स इन एरियर हुआ, कोई शेयर होल्डर पैसा देने से इनकार कर दिया तो शेयर को जब्त कर लिया जाता था। यहाँ पर शेयर को फॉरफिट नहीं किया जाएगा, जब्त नहीं, सॉरी, यहाँ पर डिबेंचर को फॉरफिट या डिबेंचर को जब्त नहीं किया जाएगा। क्लियर है बात? तो यहाँ पर भी कॉल्स इन एरियर होगा, यहाँ पर भी कॉल्स इन एडवांस हो सकता है आपका, ठीक है। लेकिन अंतर क्या है? अंतर ये है कि उस शेयर को फॉरफिट किया जा सकता था, डिबेंचर को यहाँ पे फॉरफिट नहीं किया जाएगा। क्लियर है? तो यहाँ तक हम लोगों ने बात कर ली है।
कि दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है, किस तरीके से आपका जो है कंपनी DEBNTURE ISSUE करती है, तो वही है आपका। चलिए इस वीडियो में तो हम लोगों ने इतनी बातें कर ली हैं। नेक्स्ट वीडियो से हम आपका जर्नल एंट्री, चूँकि हम बोले थे कि जर्नल एंट्री इसमें हम आपको बताएंगे, लेकिन इतनी बातें आज की क्लास में आप इसको ध्यान में रखोगे, दोनों के बीच में जो डिफरेंस है वो आप ध्यान में रखना। इसके बाद फिर हम आपको नेक्स्ट क्लास में आपको स्टार्ट कर देंगे क्वेश्चन बताना, या फिर आपको सबसे पहले हम जर्नल एंट्री बना देंगे कि किस तरीके से होता है। हालांकि बिल्कुल सेम है तो आपको उसमें कोई मेहनत करने की या कुछ ज़्यादा समझने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जर्नल एंट्री बिल्कुल आपका सेम रहेगा। शेयर जो था उसको हम कहाँ दिखाते थे, तो जो आपका शेयर कैपिटल था वहाँ दिखाते थे, लेकिन लोन को, डिबेंचर को हम कहाँ दिखाएंगे, तो डिबेंचर को हम बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में लॉन्ग टर्म्स लोन के अंदर जो है वो डिबेंचर का अमाउंट आपको दिखेगा, तो बैलेंस शीट में, ठीक है। वहाँ पर इक्विटी एंड लायबिलिटीज़ जो था उसमें हम दिखाते थे, शेयर होल्डर फंड्स में शेयर को दिखाते थे, और यहाँ पर जो है आप इसको दिखाओगे लॉन्ग टर्म्स लोन के अंदर, ठीक है। तो बैलेंस शीट जो था आपका, मैंने आप बताया था कि बैलेंस शीट जो है वो वर्टिकल बैलेंस शीट इसमें बनता है, तो उस तरीके से हम इसको बनाएंगे। और फिर इसके नेक्स्ट यूनिट में हमको सारा बैलेंस शीट के भी डिटेल के बारे में पढ़ना है, तो सारी बातें आपको समझ में आएगी। तो आज के लिए इतना ही, thank you.